नमस्ते दोस्तों, Marble flooring Jitendra sharma में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में आपको मैं एक बहुत ही बढ़िया जानकारी देने जा रहा हूँ। देखिएगा, फ्यूचर में कभी भी काम में आ सकती है जानकारी। ये जो मशीनें देख रहे हैं, ये प्लास्टिक के pipe बनाने में काम आती है। जब भी आप देखते हैं ट्यूबवेल, पानी का कुआँ जिसमें pipe यूज़ होते हैं, वो pipe बनने का ये पूरा प्रोसेस है, factory है और ये कच्चा मटेरियल है प्लास्टिक का। इसमें तीन चार तरह के कच्चे मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है। इस वीडियो में आपको ये factory लगाने में कितना investment की ज़रूरत है और ये मशीनों का कितनी कॉस्ट आती है और मशीनें कौन बनाता है, वो सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दे दूँगा। पहले आप देख लीजिए ये machine का प्रोसेस फुल, यहाँ से pipe बनते हुए इस पानी के टब में से होके ये वापस टब में से होके यहाँ पे इस एक machine में आता है। plastic recycling की जो भी मशीनें बनाते हैं उनके नंबर वाले में आपको चाहिए तो आप अगर बिजनेस कर रहे हैं तो मैं प्रोवाइड करवा सकता हूँ नंबर। ये pipe यहाँ जाके एक रोल हो जाएगा। जब आप रिटेल में इस pipe को ख़रीदते हैं तो आपके पास जो price लगती है वो या तो पर स्क्वायर फीट, पर रनिंग फीट या पर रनिंग मीटर, इस हिसाब से आपके पास से price लगती है। लेकिन यही काम अगर आप होलसेल में करो तो इसकी price चेंज हो जाती है, पर केजी के हिसाब से इसकी रेट हो जाती है। ये किलो के भाव में मिलते हैं अगर आप होलसेल बिजनेस करते हो तो। और ये जो आप मशीनें देख रहे हैं, इस मशीनों की जो लागत आती है, अगर आप नई factory लगवाते हैं प्लास्टिक की pipe की, तो तेरह लाख से पंद्रह लाख रुपए के बीच में खाली ये मशीनों की कॉस्ट आती है। अगर आप पूरी factory चालू करना चाहते हैं तो एक बीस लाख के अंदर अंदर आपका ये बिजनेस चालू हो सकता है। इसके लिए आपको पहले रजिस्ट्रेशन पूरा प्रोसेस करवाना पड़ता है। ये जो आप प्रिंटेड देख रहे हैं, एक ये तरह का भी जो प्लास्टिक में था raw material, वो इसमें प्रिंट हो रहा है। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।